नमस्कार, NEWS PR में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। पटना हाईकोर्ट ने कोरोना की तीसरी लहर की तैयारी के लिए सरकार से रिपोर्ट मांगा है। सवाल किया है कि कोरोना की तीसरी लहर की तैयारी के लिए वो लोग कितने तरीके से तैयार है, सरकार इसके लिए क्या सब तैयारी में जुटी है जिससे कोरोना की तीसरी लहर से बचाव किया जाए। साथ ही हम आपको ये बता दें कि पटना हाईकोर्ट ने मास्क के साथ साथ सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने का सख्त निर्देश दिया है और सरकार को इस बात की फटकार लगाई है कि सही तरीके से कोरोना से जुड़े मामलों के बारे में और वैक्सीनेशन की जो जानकारी है वो नहीं दी जा रही है, इसके लिए सरकार को फटकार भी लगाया गया है। और हम आपको बता दें कि दोबारा से पटना हाईकोर्ट ने राज्य में कोरोना महामारी पर सुनवाई करते हुए हल्फनामा दायर करने के लिए तीस जुलाई तक का समय दिया है। हम आपको बता दें कि राज्य सरकार की तरफ से बताया गया कि इकहत्तर फीसदी लोगों का जो है वो टीकाकरण करा दिया गया है। इस पर कोर्ट ने कहा है कि इकहत्तर फीसदी लोगों का टीकाकरण हो गया है, वो तो ठीक है, लेकिन कितने लोगों को कौन-कौन से डोज लगे हैं इसकी कोई भी रिपोर्ट सही तरीके से नहीं दी गई है। यानी रिपोर्ट जो है वो आधी अधूरी है। इकहत्तर प्रतिशत लोगों को टीकाकरण हो गया है, लेकिन कितने लोगों को फर्स्ट डोज लगा है, कितने लोगों को सेकेंड डोज लगा है, या फिर कितने लोगों को दोनों डोज लग गए हैं, इसके बारे में पूरी तरीके से रिपोर्ट नहीं दी गई है। और इसी को लेकर दोबारा से हल्फनामा जो है वो दायर करने के लिए 30 जुलाई तक का समय सरकार को दिया गया है। हम आपको बता दें कि कोर्ट ने राज्य सरकार और बिहटा स्थित ईएसआईसी के हल्फनामों पर भी असंतोष जताया है। कोर्ट ये जानना चाहा है कि अभी तक जो भी टीकाकरण किया गया है उसमें कितनों को दोनों डोज दिए जा चुके हैं, ये नहीं बताया है। साथ ही राज्य में कितने कोविड पॉजिटिव मरीज हैं इसकी भी पूरी जानकारी नहीं दी गई है। अभी कोरोना की जांच भी काफ़ी कम हो रही है, तो ऐसे में पॉजिटिव मरीजों की जो वास्तविक संख्या है वो पता नहीं चल पा रहा है। और हम आपको बता दें कि कोर्ट ने राज्य सरकार से जिलेवार ब्यौरा मांगा था कि प्रत्येक जिले में oxygen समेत कितने बेड उपलब्ध हैं। और कोर्ट ने राज्य सरकार को ये भी बताने को कहा था कि कोरोना महामारी के संभावित तीसरी लहर पर पानी, नियंत्रण पाने के लिए वो कितनी तरीके से तैयार है और क्या-क्या कार्रवाई की जा रही है, और राज्य के पास पूरी तरीके से वैक्सीन है या नहीं है, इसके बारे में भी रिपोर्ट मांगी थी कि अगर राज्य सरकार के पास वैक्सीन नहीं है तो क्या केंद्र से मांगने की आवश्यकता है। तो इस तरीके से कोर्ट जो है कोरोना से जुड़े जुड़े जानकारी के लिए और साथ ही वैक्सीनेशन से जुड़ी आधी जानकारी के लिए सरकार को फटकार लगाई है कि ये जो रिपोर्ट पेश किया गया है वो आधा अधूरा जानकारी है, इसमें पूरी जानकारी इसमें नहीं है। और साथ ही इसके लिए उन्होंने 30 जुलाई तक का दोबारा हल्फनामा जमा करने का आदेश दिया है कि 30 जुलाई तक सरकार जो है इन सारे चीज़ों के बारे में पूरी जानकारी दे, पूरी रिपोर्ट दे, फिर उस पर बात की जाएगी। और साथ ही तीसरी लहर को लेकर सरकार कितने तरीके से तैयार है, इसको लेकर भी पटना हाईकोर्ट ने सरकार से सवाल किया है। और सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का उपयोग करने के लिए सख्त निर्देश दिया है। इस वीडियो में आज बस इतना ही। बाकी की खबरों के लिए देखते रहे न्यूज़ पीआर।